Hello एवरीवन, आज हम लोग स्टार्ट करने जा रहे हैं Kepler's law of planetary motion. ठीक है, केपलर्स लॉ बहुत ही इंपॉर्टेंट है, यहाँ पे ध्यान से आप देखेंगे। केपलर्स लॉ जो है आपके आपके एग्जामिनेशन में भी पूछे जाते हैं, प्लस वाइवा में भी इससे क्वेश्चन किए जाते हैं। ठीक है, तो आप अच्छे से इसको समझेंगे केपलर्स लॉ है क्या। आप बहुत ही डिटेल में इसको समझाने वाले हैं ताकि आपके क्वेश्चन ना छूटे। ठीक है, तो Kepler's law of planetary motion जो है तीन लॉ दिया था। जैसे न्यूटन्स का थ्री लॉ था ना, उसी तरह से केपलर्स का भी थ्री लॉ है, लेकिन एक दूसरे से काफ़ी डिफरेंट है। वो कोई मतलब नहीं है कि न्यूटन्स लॉ क्या था और केपलर्स लॉ से रिलेटेड। ठीक है, तो ये सीधे वो न्यूटन्स लॉ अलग है, केपलर्स लॉ अलग है। बस इतना है कि जिस तरह से उसमें तीन लॉ दिया गया था, इसमें भी तीन लॉ है, बट और कोई रिलेशन नहीं है। ठीक है, तो केपलर्स लॉ को स्टार्ट करते हैं, जिसमें फर्स्ट है आपका Kepler's first law. Kepler's first law law क्या बताता है कि ये जो आपका सन है वो सर्कुलर मोशन में नहीं है, एक सर्कल पे नहीं है, ये क्या है, इलिप्टिकल है, इलिप्स पे घूमता है। ठीक है, जो आप जैसे आप जानते होंगे ना कि सन है, ये सूरज है और पृथ्वी इसके चारों ओर चक्कर काटती है, चक्कर लगाती है, तो ये इलिप्टिकल पाथ पे है, नॉट सर्कुलर, मतलब सर्कुलर पाथ। ठीक है, यहाँ पे क्या है, इलिप्टिकल पाथ पे है। और इलिप्टिकल इलिप्स में दो फोकस होते हैं। कितने फोकस होते हैं? दो फोकस होते हैं। ठीक है, तो एक कोई एक फोकस पे, एक फोकस पे कौन है, सूरज है। ठीक है, जैसे देखिए आप ऐसे समझेंगे कि सूरज, जैसे इलिप्स सब जानते हैं, इलिप्स के बारे में सब पढ़े हैं, इलिप्स में दो फोकस होता है, दो फोकस होता है, इतना सब जानते हैं, दो फोकस होता है। तो कोई एक फोकस पे सूरज है और उसके चारों ओर क्या करता है, पृथ्वी। मान लीजिए पृथ्वी है, पृथ्वी को ब्लू से कर देते हैं, ये पृथ्वी है, देखिए ये पृथ्वी है, पृथ्वी इसके चारों ओर अब क्या करता है, चक्कर लगाता है। ठीक है, कोई एक ही फोकस पे है जहाँ पे क्या है, सूरज है, और उसके चारों ओर क्या लगाता है, चक्कर। तो all planets revolve around sun in close elliptical orbits, sun is at one focus of ellipse. ठीक है, यहाँ तक क्लियर है। तो इलिप्स का यहाँ पे कहानी दिया हुआ है, तो इलिप्स तो आप जानते होंगे, तो इसको यहाँ पे थोड़ा सा स्किप करते हैं। अब यहाँ पे समझिए कि जब जब क्योंकि देखिए इलिप्टिकल पाथ पे है तो एक बार क्या होगा, नजदीक होगा, एक बार दूर होगा। जैसे यहाँ पे देखिए, अभी मान लीजिए यहाँ पृथ्वी है, तो बताइए सूरज से दूर है कि नजदीक है? सूरज से दूर है कि नजदीक है? सूरज से क्या है, दूर है। लेकिन यही पृथ्वी यहाँ पे आ जाए, पृथ्वी यहाँ पे घूमते घूमते आ जाए, अब बताइए सूरज से नजदीक है कि दूर है? तो नजदीक है यहाँ पे। तो यही चीज बता रहा है, यहाँ से क्वेश्चन पूछा गया था आपके एग्जाम में और वाइवा में भी इससे क्वेश्चन किया गया था कि जब अगर वो केपलर्स फर्स्ट लॉ कहता है कि प्लेनेट सर्कुलर मोशन नहीं करता है, बिकॉज प्लेनेट कभी सन के पास हो जाता है तो कभी दूर हो जाता है। ठीक है, और जब प्लेनेट सन के सबसे नज़दीक होता है तो उसे हम लोग पेरिफिलियन कहते हैं या प्रीजी के नाम से जानते हैं, ठीक है। क्लोजेस्ट डिस्टेंस बिटवीन सन और प्लेनेट जो है वो डिस्टेंस के ऐसे दिया हुआ A into one minus E, जहाँ ई पे क्या है, इसेंट्रिसिटी है, ठीक है। तो इसकी बात तो अभी रहने दीजिए, इसको आगे भी समझाने वाले हैं। अभी इतना याद रखिए कि एक इलिप्टिकल, इलिप्टिकल ऑर्बिट पे क्या करता है, रोटेशन होता है, ठीक है। तो ये मान लीजिए इस पॉइंट पे दो फोकस है, एक पे सूरज है, एक पे सूरज है और पृथ्वी चारों ओर चक्कर लगा रही है। तो पृथ्वी कभी सन से दूर तो कभी क्या है, नज़दीक है। तो ये डिस्टेंस जो है ना, जब सन से दूर रहेगा जो डिस्टेंस और सर, सन से जो नज़दीक रहेगा वो डिस्टेंस, उसका अपना अपना एक नाम है। तो जब प्लेनेट सन के नज़दीक होता है तो उसे पेरिफिलियन या प्रीजी कहते हैं, और जब प्लेनेट सन से सबसे दूर होता है तो उसे अफिलियोन या अपोजी कहते हैं, ठीक है, क्लियर है। और जब दूर होगा तो उसका डिस्टेंस कितना हो जाएगा, A plus one plus E, और उसमें क्या होता है, माइनस होता है, ठीक है। जब नज़दीक होगा तब A into one minus E, और जब दूर होगा तो A into one plus E, जहाँ पे ई क्या है, इसेंट्रिसिटी है, ठीक है। चलिए अब आते हैं केपलर सेकेंड लॉ में। तो पहला लॉ तो सीधे सीधे बोला कि सर्कुलर मोशन पे नहीं, वो क्या करता है, एक इलिप्टिकल पाथ पे होता है, जिसमें एक किसी एक फोकस पे जो सन है वो क्या है, अपना स्थिर वहाँ पे है, ठीक है। बाकी जितने भी प्लेनेट्स है उसके चारों ओर क्या लगाते हैं, चक्कर लगाते हैं। तो कभी सन से दूर हो जाता है, कभी क्या हो जाता है, नज़दीक हो जाता है, ठीक है। तो दूर हो जाता है तब क्या कहते हैं, नज़दीक होता है तो क्या कहते हैं। तो इसको आप ट्रिक से भी याद रख सकते हैं। जैसे ट्रिक कैसे बनाए थे इसका कि प्रीफिलियोन जब नज़दीक होता है तो जैसे देखिए अल्फ़ाबेट के नंबर से, ट्रिक नहीं है ऐसी, जो भी जैसे याद रखना हो, ठीक है। जैसे मान लीजिए कि जब नज़दीक हो तो अल्फ़ाबेट में पहले कौन आता है, ए आता है, और उसके बाद कौन आता है, पी आता है। जब नज़दीक हो उल्टा कर दे, नज़दीक हो तो पी और दूर हो तो ए, मतलब आप जैसे ही इसको याद कीजिए, ठीक है। दोनों पी से ही है, ऐसा नहीं कि दो, दो नाम है, प्रीफिलियोन या प्रीजी, तो दोनों एक ही का नाम है और दोनों कब हो, जब नज़दीक हो, अफिलियोन या अफोजी, ठीक है, दोनों एक ही नाम है, मतलब कि एक ही, जब डिस्टेंस दूर होता है तो उसको अफिलियोन बोलते हैं या अफोजी बोलते हैं, ठीक है। तो हम लोग ऐसा ही याद किए थे कि अल्फ़ाबेट में जैसे पहले ए आता है फिर पी आता है ना, तो ए आपका उल्टा कर देंगे, जब पहले आ रहा है वो दूर होगा और जो बाद में आ रहा है वो नज़दीक होगा। तो आपको जैसे याद करना वैसे, या सिंपल दो गो तो है ये है, याद कर लीजिए। केपलर सेकेंड लॉ में आते हैं। केपलर सेकेंड लॉ क्या बताता है कि Planets do not revolve around sun with constant speed. ध्यान से सुनिएगा, सेकेंड लॉ क्या कहता है, सेकेंड लॉ बताइए। तो सेकेंड लॉ कहता है ना कि एक जैसे इलिप्टिकल पाथ पे, ध्यान से समझिएगा, इलिप्टिकल पाथ है तो ये प्लेनेट है आपका, ये प्लेनेट है, ये सन है, तो हर जगह इसका जो गति है, मोशन है, वो सेम नहीं रहता है, कांस्टेंट नहीं रहता है, चेंज होते रहता है। मान लीजिए दूर है, यहाँ से दूर है तो इसका कुछ और स्पीड रहता है, नज़दीक रहता है तो इसका रोटेशन का कुछ और स्पीड रहता है। मतलब नज़दीक आता है तो इसका रोटेशन कुछ और रहता है और दूर रहता है तो कुछ और रहता है। वो कितना रहता है, अब कब रहता है, ठीक है, ध्यान से सुनिएगा। प्लेनेट्स do not, पहले तो ये देखिए वाइवा में बैठेंगे तो आपको पॉइंट बाई पॉइंट बोलना है, ठीक है। तो पहला point second Kepler second law में सबसे पहला पॉइंट बोलना है, ऐसे पूछा गया कि केपलर सेकेंड लॉ क्या होता है, तो पहले बताएंगे कि जो प्लेनेट्स होता है, जो केपलर सेकेंड लॉ में बताया गया था कि प्लेनेट्स जो होता है वो पूरे इलिप्टिकल पाथ पे एक कांस्टेंट स्पीड से नहीं मूव करता है, ठीक है, कांस्टेंट स्पीड से मूव नहीं करता है। पहला पहला मतलब लाइन हुआ। दूसरा लाइन में planets move faster when it is near to sun. जब सन के नज़दीक होता है तो उसका जो प्लेनेट का जो गति होता है वो क्या होता है, तेज हो जाता है, और जब दूर होता है तो क्या होता है, स्लो हो जाता है। तो देखिए ऐसे नज़दीक होता है तो तेज हो जाता है, दूर रहता है तो स्लो हो जाता है। ध्यान से सुनिएगा, इसको प्रूफ भी पूछा गया था। तो देखिए यहाँ से जब नज़दीक होगा तो यहाँ से तेजी से बढ़ेगा, तेजी से भागेगा, और जब ये दूर रहेगा तो स्लो हो जाएगा। क्यों हो जाएगा अभी बताएंगे आगे थोड़ा सा, ठीक है। तो जब नज़दीक डिस्टेंस होगा तो इसका स्पीड मान लीजिए सौ मीटर पर सेकेंड है ना, जब नज़दीक है मतलब देखिए नज़दीक है ना, यहाँ पृथ्वी है, ठीक है, और यहाँ सन है, इसको मिटा दे दीजिए, यहाँ प्लेनेट है, पी से प्लेनेट हो गया, ठीक है, और ये डिस्टेंस इसका कितना है, मान लीजिए दस मीटर है, तो इसका स्पीड हो गया सौ मीटर पर सेकेंड। लेकिन यही डिस्टेंस अब बीस मीटर हो गया तो इसका स्पीड कम जाएगा, अस्सी मीटर पर सेकेंड हो जाएगा, ठीक है। एक एग्जांपल दे रहे हैं। तो ही जब नज़दीक रहेगा तो इसका जो आपका गति है वो क्या ज़्यादा हो जाएगा, और दूर रहेगा तो इसका गति कम हो जाएगा। इतना पॉइंट बता दीजिएगा। सेकेंड लॉ क्या क्या बताया कि पूरे इलिप्टिकल पाथ में प्लेनेट का कांस्टेंट स्पीड से मूव नहीं करता है, कभी तेज तो कभी कम हो जाता है, पहला पॉइंट लाइन है। दूसरे लाइन में क्या बताना कि जब सूरज के निकट रहता है प्लेनेट तो उसका स्पीड तेज होता है, फास्ट होता है, और जब दूर होता है तो उसका स्पीड स्लो होता है। इतना क्लियर है। अच्छा, the areal velocity of planet is constant, लेकिन जो एरियल वेलोसिटी है वो कांस्टेंट होता है। अब एरियल वेलोसिटी है क्या, मेन पॉइंट यहाँ पे समझना, जो एरियल वेलोसिटी समझ गया वो प्रूफ कर देगा, ठीक है, कि क्यों कम स्पीड है, क्यों ज़्यादा स्पीड है। तो सबसे पहले तो एरियल वेलोसिटी क्या है, ठीक है, तो a planet sweep equal area in equal time around sun, ठीक है। Change in area with respect to time is called aerial velocity. Aerial velocity क्या है? तो change in area with respect to time. अब सुनिएगा, मान लीजिए बाबू कि आपको यहाँ पे, यहाँ पे सूरज है, ठीक है। अब यहाँ से तेज घूमेगा तब तो ज़्यादा डिस्टेंस कवर करेगा, यहाँ पे तेज घूमेगा तब तो ज़्यादा डिस्टेंस कवर करेगा। हमको ये दोनों एरिया बराबर होना चाहिए, क्योंकि टाइम के हमको तो उतना ही अथी करना, ऐसा तो नहीं है कि मतलब सूरज घूम घूम के जल्दी जल्दी एरिया कवर कर लेगा। तो स्पीड देखिए कम, अगर मान लीजिए इतना है तो इतना स्पीड ज़्यादा रहेगा तब ना इसका एरिया ज़्यादा कवर होगा, दूर रहेगा तो इसका एरिया ये वाला कम कवर होगा। अब ये दोनों एरिया आपस में क्या होना चाहिए, बराबर होना चाहिए। इसीलिए नज़दीक रहेगा तो इसका एरिया क्या हो जाएगा, जो स्पीड है तेज हो जाएगा, और दूर रहेगा तो कम हो जाएगा, ताकि इसका एरियल वेलोसिटी क्या हो, इक्वल हो। नहीं कहने का मतलब नहीं समझे, एरिया वन इंटू टाइम के रिस्पेक्ट में एरिया टू, ये एरिया टू है मान लीजिए, इसका टाइम के रिस्पेक्ट में एरिया वन, इसका टाइम के रिस्पेक्ट में, दोनों का जो डिफरेंशिएशन है वो इक्वल होना चाहिए। यानी यहाँ पे बोला कि aerial velocity of planet is constant, दोनों क्या होना चाहिए, कांस्टेंट। तो इ-, इस मैटर में देखिए एरिया वन जो भी एरिया है, मतलब दो गो एरिया लिए, कोई और एरिया यहाँ ले लिए, मान लीजिए सन यहाँ रहेगा, यहाँ सन रहेगा, और इसका एरिया, तो इसका area with respect to time T one, एक, एक का लिए, दूसरा एरिया लिए area two with respect to time, जितना टाइम में ये एरिया कवर किया, जितना टाइम में एरिया कवर किया, एरिया थ्री और ये एरिया थ्री जितना टाइम में कवर किया, ये सब क्या होना चाहिए, कांस्टेंट होना चाहिए। तो कांस्टेंट बनाने के लिए क्या करना पड़ेगा इसको, कि स्पीड अगर क-, नज़दीक है तो एरिया इसको तो ज़्यादा एरिया कवर करना है कम ही टाइम में, तो ये क्या कर देगा, अपना स्पीड को क्या कर देगा, तेज कर देगा, ठीक है। और यहाँ पे इसको क्या करना है, अब, अ, एरिया कवर करना है, लेकिन यहाँ पे क्या करना है, टाइम इसको सबके लिए फिक्स है, टाइम सबके लिए फिक्स है, टाइमर को फिक्स रखना पड़ेगा। यहाँ पे एक सेकेंड, जैसे मान लीजिए एक सेकेंड ले रहे हैं, दो सेकेंड ले रहे हैं, एक सेकेंड में एरिया कवर करना तो वेलोसिटी को ज़्यादा बढ़ाना पड़ेगा। एक सेकेंड में इतना एरिया कवर करना, टाइम को ही क्या कर लेगा, स्लो कर लेगा। तो यही है कि जब नज़दीक रहेगा तो टाइम को क्या, अ, स्पीड को क्या करेगा, फास्ट कर लेगा, दूर रहेगा तो स्लो कर देगा, ठीक है। तो यही एरियल वेलोसिटी अगर आप समझ गए होंगे तो समझ गए होंगे कि इसका रीजन क्या है। वैसे आपको रीजन वहाँ एग्जाम में नहीं लिखना है, सिर्फ इतना उसको बताना है। अच्छा हाँ, वाइवा में पूछ सकता है कि इसका रीजन क्यों है कि फास्ट, तो सीधे बोल दिएगा एरियल वेलोसिटी कांस्टेंट होना चाहिए। उसके लिए वो क्या करेगा, स्पीड अगर नज़दीक रहेगा तो उतना ही टाइम में उसको क्या करना है, एरिया कवर करना है, इसलिए टाइम को क्या कर देगा, अ, अपना स्पीड को क्या कर देगा, फास्ट कर देगा। और अगर दूर में है तो वो अपना स्पीड को कम कर लेगा, ठीक है। चलिए, तो यही केपलर सेकेंड लॉ को एक बार, अ, सुन लीजिए ऐसा ही कि, के, अ, केपलर सेकेंड लॉ क्या बोलता था कि जो आपका सॉरी, सूर्य जो आपका प्लेनेट्स है वो सन के अराउंड जो चक्कर लगाता है इलिप्टिकल पाथ पे, वो कांस्टेंट स्पीड से नहीं लगाता है, पहला पॉइंट। दूसरे पॉइंट में कि अगर वो नज़दीक होता है तो उसका जो स्पीड होता है, प्लेनेट अगर सन से नज़दीक होता है तो उसका जो स्पीड होता है फास्ट होता है, और दूर होता है तो उसका स्पीड स्लो होता है, सेकेंड पॉइंट। थर्ड पॉइंट में अगर क्यों ऐसा होता है तो एरियल वेलोसिटी कांस्टेंट करने के लिए। तब पूछा जाएगा एरियल वेलोसिटी क्या है, तो बोलिएगा change in area with respect to time, ये है एरियल वेलोसिटी। कांस्टेंट करने के लिए कहने का मतलब कि अगर जितने टाइम में जितने सेकेंड दिया हुआ है, एक फिक्स टाइम दिया हुआ है, उतने में हमको एरिया कवर करना है। तो अगर एरिया कवर करना है तो अगर मान लीजिए कि इतना ही सेकेंड है और हमको एरिया यहाँ पे कवर करना है ज़्यादा, क्योंकि नज़दीक है, तो नज़दीक में तो एरिया ये एरिया ज़्यादा कवर करना पड़े, करने के लिए हम क्या कर सकते हैं, अपना स्पीड, क्योंकि टाइम तो फिक्स है, यहाँ पे एरिया भी फिक्स है, ये वाला डिस्टेंस बढ़ा घटा नहीं सकते हैं, तो अब क्या कर सकते हैं, अपना स्पीड को ही बढ़ा दे, ठीक है। तो इसलिए नज़दीक रहता तो स्पीड बढ़ जाता है, दूर रहता तो घट जाता है। इतना समझ में आ गया। चलिए देखिए यहाँ पे एक एग्जाम्पल भी लिया गया कि जब टाइम अलग अलग हो तो एरियल वेलोसिटी बराबर नहीं होगा, ठीक है, एरियल वेलोसिटी बराबर नहीं हो सकता है जब अलग अलग।